हेलो स्टूडेंट, तो आपका मोस्ट वेलकम है आपके अपने इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म lets study India में। जैसा कि आप लोगों को gradient का एक लेक्चर पढ़ाया जा चुका है, आज हम gradient पे कुछ अन्य सवाल करेंगे, किस तरीके का सवाल बनता है उन सभी सवालों पे आज हम लोग चर्चा करेंगे। बेसिकली तीन टाइप का आज हम सवाल डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर के तहत। तो उन तीनों टाइप के क्वेश्चंस को देखने से पहले हम कुछ मोटिवेशनल मोटिवेशनल थॉट्स आपके समक्ष रखेंगे, जिससे कि आप लोग का मनोबल और उठे और आप लोग अच्छे से पढ़ाई पे ध्यान दे सकें। तो आप लोग हनुमान जी के भक्त हैं ऐसा हम जान रहे हैं। तो अतुलित बलधामम हेम शैलावधेहम दनुजवन कृषानु ज्ञानी नामक गण्यम सकल गुण निधानम वानराणाम अधीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। इन्हीं स्लोगन्स के साथ हम शुरू करते हैं इस लेक्चर को। तो बात करेंगे हम लोग कि किस तरीके का और क्वेश्चन आता है, आज हम उन पे चर्चा करने वाले हैं। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है gradient पे बेस्ड है, कह रहा है कि find the unit normal vector to the level surface x square y plus two x z is equal to four at the point two minus two three. तो देखिए क्या कह रहा है आपको, आपको कह रहा है कि यूनिट नॉर्मल वेक्टर निकालना है इस दिए हुए सरफेस का इस पॉइंट पर। तो मैंने बताया है कि जो gradient होता है वो किसी सरफेस पे नॉर्मल वेक्टर को बताता है। अब यूनिट नॉर्मल कह दिया, इसका मतलब क्या है कि उस नॉर्मल वेक्टर का यूनिट वेक्टर अगर आप निकाल दिए इस पॉइंट पर, तो आपने यूनिट नॉर्मल वेक्टर निकाल दिया उस दिए हुए सरफेस का। बहुत आसान सवाल है, इससे आसान कुछ हो नहीं सकता। इसको बहुत ध्यान से लगाइए। देखिए कैसे लगाएंगे, हम इसका सोल्यूशन देखते हैं। अपने को क्या पहले दिया है वो चीज लिखिए। अपने को दिया है गिवन that, क्या दिया भैया, सरफेस दिया है, सरफेस दिया है और वो सरफेस कैसे दिया है, हम लोग जो फोर इधर लिखा है इसको इधर लेते जाते हैं, तो क्या हो जाएगा x square y plus two x z minus four. इस तरीके का कोई सरफेस है। सरफेस अगर इधर इक्वेशन के कुछ लिखा रहता है तो उसको हम लोग इक्वेशन के लेफ्ट साइड में ले जाते हैं, तो माइनस फोर। अब देखिए अब क्या दिया है, इस पॉइंट पे निकालना है हमको क्या, यूनिट नॉर्मल वेक्टर। तो पहले नॉर्मल वेक्टर का मतलब क्या हुआ कि उसका gradient निकालिए सरफेस का और उसमें इन पॉइंटों को सेटिस्फाई कराइए, तत्पश्चात उसका यूनिट वेक्टर निकालेंगे तो हमें यूनिट नॉर्मल वेक्टर मिल जाएगा। तो देखिए क्या होगा, ग्रेड एफ, ग्रेड एफ क्या होता है भैया, डेल एफ, और डेल एफ क्या होता है, I del by del x या डेबा बाई डेबा एक्स भी आप लोग कह सकते हैं, जे डेबा बाई डेबा वाई प्लस के डेबा बाई डेबा जेड, और ये किस पे अप्लाई होगा, एफ के साथ अप्लाई होगा, एफ। तो क्या होगा, अलग अलग पे अप्लाई होगा, तो I del f by del x माने एफ का partial differentiation with respect to x, और एफ की वैल्यू क्या है, ये है, तो इस पे हम लोग पार्शियली ऑपरेट करेंगे डिफरेंशी-, डिफरेंशिएशन को, प्लस जे डेबा बाई डेबा वाई ऑफ एफ, एफ माने ये value x square y plus two x z minus four plus, अब क्या ऑपरेट करेंगे, के, फिर उस पे डेबा बाई डेबा जेड ऑफ एफ माने ये के डेबा बाई डेबा जेड ऑफ एफ, एफ का मतलब क्या है, x square y plus two x z minus four. अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो क्या मिल जाएगा हमको, आई डेबा बाई डेबा एक्स ऑफ दिस, मतलब एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है और सबको क्या कर लेना है, कांस्टेंट लेना है। तो यहाँ पे पहले वाले में एक्स का टर्म है, इस वाई भी है, तो वाई को कांस्टेंट लेंगे, एक्स स्क्वायर का करेंगे तो क्या मिलने वाला है अपने को, एक्स स्क्वायर का differentiation with respect to x two x, और ये वाई रहेगा, प्लस इसमें भी एक्स है लेकिन जेड भी है, तो जेड को कांस्टेंट लेंगे क्योंकि पार्शियल डिफरेंशिएशन है। मैंने पार्शियल डिफरेंशिएशन करना सिखाया है, जो बच्चे पार्शियल डिफरेंशिएशन का लेक्चर ना देखे हो उसको देख लें, उसके पश्चात ही इसे समझें, तभी आपको अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। तो एक्स का करेंगे और यहाँ पे जेड भी है, तो एक्स का तो वन हो जाएगा और जेड प्रोडक्ट के रूप में तो कांस्टेंट, तो टू जेड। अब यहाँ पे कांस्टेंट है डेबा डेबा एक्स ऑफ फोर तो जीरो हो जाएगा, प्लस बहुत लोग इस आई जे के को आगे लिखते हैं, बहुत लोग पीछे लिखते हैं, आगे पीछे से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब डेबा बाई डेबा वाई ऑफ दिस, अब वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल करेंगे, अर्थात वाई को छोड़ के जितने भी चीजें आएंगी उनको कांस्टेंट लेंगे। तो यहाँ पे पहले क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर वाई है, तो डेबा आप डेबा डेबा वाई ऑफ वाई तो वन हो जाएगा, लेकिन एक्स स्क्वायर एज कांस्टेंट वहां पर रहेगा, तो एक्स स्क्वायर इंटू वन माने एक्स स्क्वायर होगा, प्लस वाई के रिस्पेक्ट में यहाँ पे करेंगे तो यहाँ तो वाई का टर्मिनोलॉजी कोई, वाई का टर्म कोई है ही नहीं है, तो उसकी कहानी तो खत्म। यहाँ पे फोर है कांस्टेंट तो उनका तो कहानी उनकी भी खत्म, तो यहाँ पे जीरो आएगा, तो जीरो को ऐड करोगे तो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर आएगा, ठीक है, यहाँ पे जे भी रहेगा, प्लस एक्स स्क्वायर प्लस, अब देखिए के डेबा बाई डेबा जेड ऑफ दिस, अब इसके में घुसेंगे हम लोग तो इनके में करेंगे तो क्या होगा, डेबा बाई डेबा जेड, माने यहां पे जेड के रिस्पेक्ट में करेंगे और जेड के अलावा जो भी आता है उनको कांस्टेंट लेंगे। अब यहां पहले वाले में जेड का कोई टर्म है नहीं, माने पूरा कांस्टेंट, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो। अंदर चलेंगे। अब यहां पे जेड का टर्म है लेकिन उसके साथ यक्स भी है, तो जेड का तो होगा लेकिन यक्स क्या बिहेव करेगा, कांस्टेंट, क्योंकि यहाँ पे डेबा बाई डेबा जेड है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इंटू टू एक्स, और यहाँ पे ये कांस्टेंट है, इनकी कहानी खत्म, ठीक है। अब किन पॉइंटों पे निकालना है, इस पॉइंटों पे निकालना है, माने ग्रेड एफ एट किस पे, टू माइनस टू कामा थ्री पे। टू माइनस टू कामा थ्री का मतलब समझते हैं आप लोग कि जहां ग्रेड का एक्सप्रेशन आया है, ग्रेड एफ जहां पे आया है वहां पे एक्स की जगह पे टू, वाई की जगह पे माइनस टू और जेड की जगह पे थ्री रखें। देखिए थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, यहां पे निकालते हैं क्या हो जाएगा। अब ग्रेड एफ, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू माइनस टू और जेड की वैल्यू थ्री उठा के रखिए इस एक्सप्रेशन में, तो आई टू एक्स की जगह पे क्या है टू, वाई की जगह पे क्या है भैया minus two, plus two Z, Z की जगह पे क्या है three, plus J X square, X square का मतलब टू का स्क्वायर माने फोर, प्लस के इंटू टू एक्स माने टू टू जा फोर, एक्स की जगह पे टू है ना। अब इसको सही से आप सॉल्व करिए तो क्या आता है, I minus eight plus six plus four J plus four K. अब देखिए यहां पे क्या आएगा, minus two I plus four J plus four K, ये आया आपका gradient F at point this. और gradient हमेशा सरफेस का क्या दिखाता है भैया, मैंने पढ़ाया था पहले लेक्चर में कि वो हमेशा सरफेस में नॉर्मल वेक्टर को दिखाता है। तो ये आपका जो आया ये नॉर्मल वेक्टर आया, अपने को चाहिए यूनिट नॉर्मल वेक्टर। लेट इसको हम लोग मान लेते हैं नॉर्मल वेक्टर एन, ये एन आया है, ये क्या आया है थोड़ा सा इधर लिखे नहीं तो आप लोग बड़े विद्वान है यार, ठीक है। लेट ये जो वेक्टर आया है ये आपका है नॉर्मल वेक्टर, आप लोग जान रहे हैं, और हमको इस नॉर्मल वेक्टर का निकालना है यूनिट नॉर्मल वेक्टर। माने पहले इसके मॉडुलस को निकाल लें हम लोग, मैग्नीट्यूड इसका निकाल लें।
तो क्या हो जाएगा, आई का कोफिशिएंट माइनस टू और माइनस टू का स्क्वायर फोर प्लस जे का कोफिशिएंट क्या है फोर और फोर का स्क्वायर माने सिक्सटीन प्लस के का कोफिशिएंट क्या है फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। तो यहां पे आ जाएगा thirty two plus four thirty six और थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट सिक्स हो जाएगा। हो गया काम। अब अपने को चाहिए यूनिट नॉर्मल वेक्टर माने एन कैप, और एन कैप होगा क्या, vector n upon modulus of n, magnitude of n. रखिए क्या होगा, वेक्टर एन क्या है minus two i plus four j plus four k upon क्या मैग्नीट्यूड ऑफ एन क्या है सिक्स। तो ये जो निकल के आया है भैया, ये क्या आया, यह आया आपका unit normal vector, unit normal vector. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये पहला तरीका हो गया सवाल का, एक तरीका ये सवाल पूछने का gradient पे। नेक्स्ट किस तरीके का क्वेश्चन होता है दूसरा देखते हैं। देखिए दूसरा सवाल क्या कर रहा है, फाइंड द डायरेक्शनल डेरिवेटिव। ये डायरेक्शनल है, शॉर्टकट में मैं लिखा हूं। Find the directional derivative of the f x y z is equal to x square y z plus four x z square at the point one minus two minus one in the direction of the vector this. इसको निकालना है, आसान है सवाल। डायरेक्शनल डेरिवेटिव होता क्या है पहले समझिए थोड़ा सा। डायरेक्शनल डेरिवेटिव का मतलब नाम से ही स्पष्ट है, डायरेक्शनल डेरिवेटिव यानी किसी फिक्स डायरेक्शन में जाके उसका डेरिवेटिव फाइंड करना है अपने। तो यहां पे इस फिक्स डायरेक्शन में अपने को निकालना है, ये डायरेक्शन दिया हुआ है वेक्टर का, इसके अक्रॉस जाके हमको निकालना है। तो जब भी डायरेक्शन की बात आती है तुरंत आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए कि वहां पे उसका यूनिट वेक्टर निकालेंगे तभी काम होने वाला है। तो अर्थात इस दिए हुए वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकालेंगे। और देखिए क्या होता है डायरेक्शनल डेरिवेटिव को निकालने का तरीका। डायरेक्शनल डेरिवेटिव होता क्या है कि जो दिया है सरफेस उसका आप पहले निकालिए gradient, जैसे gradient एफ निकाले और जो पॉइंट दिया उस पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालिए। उसके तत्पश्चात जिसके डायरेक्शन में जाके आपको निकालना है डायरेक्शनल डेरिवेटिव, उसका यूनिट वेक्टर निकालिए और उसी से उसका क्या कर दीजिए, डॉट प्रोडक्ट ले लीजिए। तो जो आपका वैल्यू आता है वो आता है डायरेक्शनल डेरिवेटिव, वो आता है आपका डायरेक्शनल डेरिवेटिव। तो यहां पे क्या करेंगे, यह दिया है एफ, इसका हम लोग gradient निकालेंगे इन पॉइंटों पे और इस दिए हुए वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकालेंगे उसके डायरेक्शन में जाने के लिए, और उसके बाद इस gradient एफ का उस ए कैप के साथ हम लोग डॉट प्रोडक्ट ले लेंगे तो काम हो जाएगा। तो चलिए क्या करते हैं, पहले gradient निकालिए। तो गिवन क्या दिया है अपने को, Given that f, f दिया है अपने को क्या, x square y z plus four x z square है भैया ये, ठीक है, ये दिया है f और पॉइंट दिया है ये, तो gradient f निकालना तो कितना आसान है, तो छोटा सा बच्चा अगर पढ़ा है तो वो भी निकाल लेगा। gradient f क्या होगा, I del f by del x plus j del f by del y plus k del f by में डेल जेड, ठीक है। देखिए क्या करेंगे अब, अब हम सीधे वैल्यू, अब इतना हम लिखेंगे पढ़ेंगे नहीं, अब हम लोग जान चुके हैं करना है, तो हम लोग सीधे अब करते हैं। अब यहां पे एफ की वैल्यू क्या है, एफ की वैल्यू ये है। अब इसका एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल करना है, आप सीधे लिखेंगे नहीं, अब कर देते हैं। एक्स के रिस्पेक्ट में करना है माने यहाँ पे एक्स को वेरिएबल लेना है, बाकी सबको कांस्टेंट। तो यहाँ पहले वाले में ये चीज, ये चीज तो है, इसके साथ ये दोनों भी विद्वान दिखे, तो इन दोनों को तो कांस्टेंट लेके, लेकिन ये वेरिएबल है तो उसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आने वाला है अपने को, टू एक्स वाई जेड अब प्लस यहां पे एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे तो यहां पे जेड स्क्वायर भी है, तो एक्स का तो वन हो जाएगा, तो फोर जेड स्क्वायर बचेगा। अब देखिए डेबा एफ बाई डेबा वाई, वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे, बाकी जो भी रहेगा उसको कांस्टेंट लेंगे। तो वाई के रिस्पेक्ट में करोगे तो वाई का दर्शन हो रहा है, तो बकिया इन दोनों को कांस्टेंट करोगे तो एक्स स्क्वायर जेड तो बचेगा, लेकिन वाई का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहां पे लिखो क्या, एक्स स्क्वायर जेड प्लस, इनका तो कहानी है खत्म, इसमें वाई है या नहीं है, तुर्की कहानी खत्म, तो वाई नहीं है तो क्या करेंगे, छोड़ देंगे और क्या, डेबा एफ बाई डेबा जेड। अब जेड के रिस्पेक्ट में पार्शियल, माने यहाँ पे ये दो चीजें दिख रही है और जेड तो है ही है, तो इनको कांस्टेंट लेके जेड का करेंगे, जेड के रिस्पेक्ट में तो वन हो जाएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर वाई प्लस यहां पे करेंगे जब क्या होगा, जेड है उसके साथ एक्स भी है, तो फोर टू जा एट एक्स जेड आएगा, क्योंकि एक्स को वेरिएबल नहीं लेंगे, कांस्टेंट है क्योंकि जेड के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, ठीक है। ये आ गया। अब हमको क्या निकालना है, इसमें सेटिस्फाई कराना है, इन पॉइंटों पे हमको देखना है। तो ग्रेड एफ एट पॉइंट किस पे, one minus two minus one पे, माने इस एक्सप्रेशन में जहां जहां हमको ये दिख रहा है, एक्स की जगह पे वन रखेंगे, वाई की जगह पे माइनस टू रखेंगे और जेड की जगह पे माइनस वन रखते हैं और देखते हैं क्या आता है।
यक्स की जगह पे माइन, यक्स की जगह पे वन इंटू वाई की जगह पे माइनस टू और जेड की जगह पे minus one plus four z square, z की जगह पे क्या हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर माने plus one plus j x square z माने एक्स की जगह पे वन, वन का स्क्वायर माने वन और जेड की जगह पे minus one plus k x square माने वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, वाई की जगह पे माइनस टू तो माइनस टू इंटू वन माने माइनस टू हो जाएगा, और एट एक्स जेड माने eight into one into minus one. अब क्या होगा देखिए, यहां से होगा क्या, यहां से होगा minus minus plus two two जा फोर, फोर प्लस फोर अब plus j minus one into one minus one अब प्लस के, ये क्या हो जाएगा minus two minus two minus eight. अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करिए, क्या करना है, एट आई माइनस जे और माइनस टेन के। अच्छा हो गया काम, हो गया। अब देखिए क्या होगा, अब हमको निकालना क्या है, इसके अलांग डायरेक्शनल डेरिवेटिव निकालना है। देखिए क्या करेंगे, ठीक है, किसके अलांग था भैया वेक्टर, थोड़ा सा देख लेते हैं, पहले वेक्टर लिख लेते हैं, किस वेक्टर के अलांग है। एक वेक्टर दिया है, मान लो उसको लेट ए मान लेते हैं, let A is equal to दिया क्या है अपने को, two i minus j minus two k, यह दिया है, इसके अलांग निकालना है तो काम हो जाएगा। अब देखें कैसे करेंगे, अंतिम वाला स्टेप तो मैं नहीं करूंगा, आप ही लोगों से करवाऊंगा क्योंकि आप लोग जानते हैं करना। अपने को क्या चाहिए, इसका मॉडुलस निकालेंगे तो यूनिट वेक्टर निकलेगा। मॉडुलस निकालो, क्या आता है भैया, टू का स्क्वायर माने फोर प्लस वन प्लस फोर माने थ्री आ गया। अब मॉडुलस निकालने में तो तुम लोग विद्वान हो तो निकाल ही लोगे। अब यूनिट वेक्टर निकालेंगे तो क्या होगा, वेक्टर ए अपान में मॉड ऑफ ए, ठीक है, तो vector A upon mod of A करेंगे तो क्या हो जाएगा, two i minus j minus two k upon में थ्री हो गया। और डायरेक्शनल डेरिवेटिव मैंने बताया क्या होता है, डायरेक्शनल डेरिवेटिव भी बताया ना कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव जो होता है वो किसी फिक्स डायरेक्शन में उसका डेरिवेटिव निकालता है। तो डायरेक्शनल डेरिवेटिव क्या होगा, यहां से यहां से डायरेक्शनल डेरिवेटिव होगा वो होगा grad f into A cap. अब डॉट प्रोडक्ट करना है इसके साथ इसका। अब वैल्यू हमने दोनों निकाल दिया है, आप लोग बस उसका डॉट प्रोडक्ट देख लेंगे कि कितना आ रहा है रिजल्ट आपका, वो तो आप लोग कर ही लेंगे क्योंकि आसान क्वेश्चन है और कर लेना भी चाहिए आप लोगों को, क्योंकि आप लोग अब इतने होशियार हो ही गए हैं कि इसको लगा ही लेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या है। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए ही दूंगा और मैं प्रोसेस पूरा बताऊंगा आपको कि किस तरीके से क्या क्या करना है। ये आप लोगों का होमवर्क रहेगा ये, और उसके वाले में जो अंतिम स्टेप था वो होमवर्क रहेगा। ये होमवर्क रहेगा, बहुत आसान है, बस खाली मैं बता दे रहा हूं आपको क्या करना है। gradient सिंपल निकालना इसमें भी आसान है। कह रहा है in what direction from the point one one minus one is the directional derivative. यहां पे डायरेक्शनल डेरिवेटिव मैं शॉर्टकट लिखा हूं। Of f x square minus two y square plus four z square of maximum, also find the value of this maximum directional derivative. अच्छा, जब भी मैक्सिमम डायरेक्शनल डेरिवेटिव की बात आवे तो आप लोग समझिए कि पूछ क्या रहा है, मॉडुलस ऑफ ग्रेड एफ। माने मैं बता दे रहा हूं आपको, मैक्सिमम डायरेक्शनल डेरिवेटिव कभी कभी पूछता है और कभी कभी इसी को rate of change of increase कह देगा तो भी आपको परेशान है। Rate of change of increase का माने इंक्रीज होने का रेट, माने वही मैक्सिमम की तरफ बढ़ना, माने वही मैक्सिमम की तरफ ही जाएगा। तो ये कहे चाहिए वर्डिंग दे, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और ये होता क्या है, मैक्सिमम डेरिवेटिव कब होगा, इसका ग्रेड एफ का जब मॉडुलस निकालोगे तो जो मॉडुलस वैल्यू आएगी वही उसके मैक्सिमम डेरिवेटिव की वैल्यू होगी। अर्थात इस क्वेश्चन में हमको करना क्या, इसमें डायरेक्शन भी पूछा है किस डायरेक्शन में मैक्सिमम होगा। तो जो ग्रेड एफ का वैल्यू आएगा, केवल जो ग्रेड एफ की वैल्यू रहेगी वो एक वेक्टर क्वांटिटी आएगी, उसी के डायरेक्शन में ये आपका मैक्सिमम वैल्यू देगा। तो यहां पे क्या करना है, ये एफ दिया है, मैं बता दे रहा हूं गिवन that क्या क्या दिया है, क्या निकालना है आपको। गिवन that दिया है आपको एफ, एफ क्या दिया है, x square minus two y square plus four z square. अब पॉइंट आपको दिया है ये, तो आप इसका निकालेंगे क्या, ग्रेड एफ, ग्रेड एफ निकालेंगे एट पॉइंट वन वन माइनस वन पे। ग्रेड एफ आप इन पॉइंटों पर निकालेंगे और निकालेंगे तो जो वेक्टर आएगा उसी के डायरेक्शन में आपका मैक्सिमम वैल्यू होगा। और जो ग्रेड एफ के बाद जो वेक्टर आएगा उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप लोग निकाल लेंगे, मॉडुलस निकाल लेंगे, तो आपकी मैक्सिमम वैल्यू पता लग जाएगी उस डेरिवेटिव की। यही करना है, ग्रेड एफ निकालना है, उस पर पॉइंट रख देना है और उस पॉइंटों के रखने के तत्पश्चात दो आपका gradient आता है उस एफ का, उसका मॉडुलस ले लेंगे तो जो मॉडुलस वैल्यू आएगी वही मैक्सिमम वैल्यू कही जाएगी उस डेरिवेटिव की।
और जो इसका डायरेक्शन आएगा, जो वेक्टर आएगा उसी के डायरेक्शन में होगा। तो डायरेक्शन यहां से मिलेगा और मैग्नीट्यूड निकाल लोगे तो वो आपको मैक्सिमम वैल्यू बता देगा। तो ये तीन तरीके का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलता है और यही तीन फेमस भी है जो एग्जाम में आते हैं आपके। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके बाद एक हम लेक्चर लेंगे, इसमें हम बात करेंगे डाइवर्जेंस और कर्ल, फिर उन पे सम्मिलित हम लोग क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो इसके पहले का जो भी बच्चे अभी लेक्चर न देखे हो पहले उसे देख लें, तत्पश्चात ही इसे देखें, तभी आप लोगों को समझ में आने वाला है, क्योंकि उसमें मैंने पूरा कंसेप्ट बताया है gradient का। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और जो बच्चे अभी चैनल को सब्सक्राइब न किए हों वह पहले सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी हम लोग वीडियो यहाँ से प्रोवाइड करें आप लोग के पास सर्वप्रथम पहुंच सके और आप लोग अधिक से अधिक अपने मित्रों के साथ शेयर करके उसका आनंद ले सके। पढ़ाई में जब तक कंपटीशन ना हो तब तक मजा नहीं आता है, तो आप लोग अधिक से अधिक ज्ञान का संचय करिए और कंपटीशन का माहौल बढ़ाइए, तभी मजा आता है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।